इस video में हम कंटिन्यू करेंगे food nutrition and hygiene की यूनिट 1 के कुछ और आए MCQs। इससे पहले वाले पार्ट में भी हमने कुछ MCQs cover किए। उम्मीद करता हूँ video आपने देख ली होगी। अगर आपने इससे पहले वाला पार्ट नहीं देखा है तो इस चैनल पर एक प्लेलिस्ट बनी हुई है MCQs of food nutrition and hygiene के नाम से, उस प्लेलिस्ट में जाकर आप उस video को देख सकते हैं। फिलहाल बात करते हैं video के सबसे पहले क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर 1 है, sterility is caused by the deficiency of which vitamin. जो स्टेरिलिटी है वो होती है किस विटामिन की कमी से? Vitamin E, vitamin C, vitamin A या फिर विटामिन बी। पहले ही जान लेते हैं कि स्टेरिलिटी होती क्या है। So it is a condition in which a woman can not be able to produce offspring, right. तो ये जो प्रॉब्लम है ये किस विटामिन की डेफिशिएंसी या फिर कमी से होती है वो हमसे पूछा गया है। तो वो है हमारा option A, vitamin E, right. तो स्टेरिलिटी जो है वो विटामिन ई की डेफिशिएंसी से होती है वुमेन्स में, राइट। तो ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, the function of vitamin K is. Function क्या है विटामिन के का वो हमसे पूछा गया है। Hormones production, clotting of blood, to protect from diseases या फिर bones formation. Here option B is correct, clotting of blood. जब भी हमारे चोट वोट लग जाती है कहीं, ठीक है, तो वहां से ब्लड बाहर आता है और उस ब्लड को क्लॉट करने का काम करता है हमारा विटामिन के, यही इसका फंक्शन है। आगे बढ़ते हैं, which vitamin is also called hormone. कौन से विटामिन को हार्मोन भी कहा जाता है? Vitamin K, vitamin A, vitamin B या फिर vitamin D. Here option D is correct, vitamin D. Option भी डी है और इसका आंसर भी विटामिन डी ही है, राइट। तो विटामिन डी को एक हार्मोन भी कहा जाता है, जिसका नाम भी मैं आपको बता देता हूँ, इसका फंक्शन भी मैं आपको बता देता हूँ। थोड़ी एक्स्ट्रा नॉलेज हम लेते हुए चलेंगे क्योंकि क्वेश्चन आपसे किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है, राइट। अभी उन्होंने बिल्कुल डायरेक्ट हमसे क्वेश्चन दे दिया कि क्या कौन सा विटामिन है जिसको हार्मोन भी कहा जाता है, राइट। अब क्वेश्चन आपसे ऐसा भी कह सकते हैं कि विटामिन डी को किस हार्मोन के नाम से जाना जाता है, तो वो हार्मोन का नाम आपको पता होना चाहिए। इसलिए मैं आपको थोड़ा डीप में चीज़ें समझाता हुआ चल रहा हूँ, राइट। तो विटामिन डी को जिस हार्मोन के नाम से जाना जाता है वो है सेकोस्टेरॉइड प्रो हार्मोन, राइट। फिर से बता रहा हूँ, सेकोस्टेरॉइड प्रो हार्मोन इसका नाम है और ये हेल्प करता है कैल्शियम, फॉस्फोरस और बोन के मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करने में, राइट। तो ये मैंने आपको बता दिया थोड़ा एक्स्ट्रा, और इस तरीके से क्वेश्चन भी आपसे पूछ सकते हैं, बन सकता है इस तरीके से क्वेश्चन, तो थोड़ी अलग से नॉलेज आपको लेनी ज़रूरी है और इसको आप साथ में लिखते हुए चलोगे तो और भी ज़्यादा अच्छा रहेगा। नाम फिर से बता देता हूँ, सिकोस्टेरॉइड प्रो हार्मोन, और ये जो इसका फंक्शन है वो हेल्प करता है रेगुलेट करने में कैल्शियम को, फॉस्फोरस को और बोन के मेटाबॉलिज्म को, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। An example of omega 3 is. Omega 3 का एग्जाम्पल हमसे पूछा गया है। ओमेगा 3 किस में पाया जाता है? वॉलनट में, घी में, सीरियल्स में या फिर वेजिटेबल्स में। Here option A is correct, walnut, ठीक है। तो वॉलनट में ओमेगा 3 पाया जाता है, तो हम कह सकते हैं वॉलनट जो है वो एक एग्जाम्पल है ओमेगा 3 का, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है the highest protein is present in. Protein की मात्रा सबसे ज़्यादा किस चीज़ में होती है या पाई जाती है? ऑयल, सीरियल, वेजिटेबल या फिर pulses. Here option D is correct, pulses, दालें, इसमें सबसे ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है और आपको ये ज़रूर खानी चाहिए। और प्रोटीन जो है हमारी बॉडी का बिल्डिंग ब्लॉक भी कहते हैं प्रोटीन को, ठीक है। क्वेश्चन इस तरीके से पूछ सकते हैं कि प्रोटीन को क्या माना जाता है या फिर क्या कहते हैं, तो बॉडी के अंदर इसको बिल्डिंग ब्लॉक भी कहा जाता है प्रोटीन को, राइट। तो आपको दालें ज़्यादा से ज़्यादा खानी चाहिए और ऐसी चीज़ें ज़्यादा से ज़्यादा खाएं जो आपके शरीर को ताकत दें, मजबूत बनाएं, ठीक है, आपके लिए हेल्दी हो। कोई भी ऐसी चीज़ें ना कंज्यूम करो आप जो आपको हार्म पहुँचाए, आपकी बॉडी को किसी मुसीबत में डालें या फिर अनहेल्दी कुछ भी ऐसा ना खाओ, राइट। आगे बढ़ते हैं, ग्लूकोज is called, glucose को कहते हैं क्या? एमिनो एसिड, मोनोसैकेराइड, फैट या फिर polysaccharide. Here option B is correct, monosaccharide, ठीक है। अब यहाँ पे तो उन्होंने थोड़ा हमें ऐसा ऑप्शन दे दिया कि हमें बहुत अजीब सा लग रहा है ये मोनोसैकेराइड। अब हो सकता है कि ये यहाँ पर लिख दे सिंपल शुगर, तो ग्लूकोज को सिंपल शुगर भी बोलते हैं, राइट। अब वो मोनोसैकेराइड की जगह पे आपको सिंपल शुगर अगर लिख के दे दें तो आप ये मत सोचना कि यार हमने वीडियो में मोनोसैकेराइड पढ़ा था, अब यहाँ पर तो मोनोसैकेराइड लिखा ही नहीं है। अब मोनोसैकेराइड को सिंपल शुगर भी हम कह सकते हैं और ग्लूकोज को भी हम सिंपल शुगर कह सकते हैं। तो ऐसा हो सकता है मोनोसैकेराइड की जगह आपको सिंपल शुगर देखने को मिल जाए ऑप्शन में, फिर आप कहोगे यार ये तो ऑप्शन ही नहीं है, तो अब क्या करें, तो वहाँ पर आप सिंपल शुगर भी टिक कर सकते हो अगर आपको ऑप्शन में मिला है तो, राइट। तो ग्लूकोज को हम मोनोसैकेराइड भी बोलते हैं और सिंपल शुगर भी बोलते हैं। आगे बढ़ते हैं, fruits and vegetables are examples of. Fruits और वेजिटेबल जो है एग्जाम्पल है किसका? प्रोटीन का, सीरियल्स का, फैट का या फिर प्रोटेक्टिव फूड का। Here option D is correct, protective food. जो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स हैं वो प्रोटेक्टिव फूड का एग्जाम्पल है। प्रोटेक्टिव फूड यानी कि जो हमें अलग अलग तरह की बीमारियों से, डिसीज से बचाएंगे, हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करेंगे, राइट। तो हम कह सकते हैं फ्रूट्स और vegetables are the examples of protective food, ठीक है। अगला क्वेश्चन है non perishable substances that are purposefully added to food stuff. अब वो कौन से नॉन पेरिशेबल सब्सटेंसेस हैं जिनको जानबूझकर फूड स्टफ्स में डाला जाता है और उनको डालना ज़रूरी भी है, ठीक है। तो क्या चीज़ है वो? Food additives, food supplements, fermented food या फिर fortified food. Here option A is correct, food additive. तो फूड एडिटिव्स जो है वो फूड स्टफ्स में डाले जाते हैं और यही वो नॉन पेरिशेबल सब्सटेंसेस होते हैं जिनको पर्पसफुली फूड स्टफ्स में ऐड किया जाता है। अब ये फूड एडिटिव्स में कई सारी चीज़ें आ सकती हैं, राइट। जैसे प्रिजर्वेटिव्स आ सकते हैं, उसमें कोई एसिड वो ऐसा डाल देंगे जो डालना ज़रूरी भी है और ये एक प्रिजर्वेटिव हो गया यानी कि फूड एडिटिव हो गया जो फूड स्टफ में डाला गया है। अब वो एसिड क्यों डालना, जिससे कि वो थोड़ा लॉन्ग टर्म के लिए चल सके, जो भी प्रोडक्ट बनाया गया है वो थोड़ा लंबे समय तक चल सके, उसका लाइफ स्पैन बढ़ाने के लिए वो एसिड, वो प्रिजर्वेटिव उसमें ऐड किया गया है, ठीक है। फ्लेवर के लिए कोई वो चीज़ डाल सकते हैं, राइट, कलर के लिए कोई चीज़ डाल सकते हैं, तो वो फूड एडिटिव्स होते हैं और इनको हम बोलते हैं नॉन पेरिशेबल सब्सटेंसेस। और इनका पर्पस यही होता है फूड स्टफ्स में डालने का, या तो उसका वो कलर उसको देना चाहें, ठीक है, उसको लॉन्ग टर्म में चलाने के लिए उसमें एसिड डाला जाए या फिर उसको फ्लेवर दिया जाए, तो वो फूड एडिटिव्स होते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, food that is completely inadequate from a nutritional point of view. अब ऐसा फूड जो कम्प्लीटली इनएडिक्वेट है, इनएडिक्वेट का मतलब है कि हमें अगर nutrition चाहिए तो उस फूड से हमें वो nutrition मिलेगा, हल्का फुल्का मिलेगा, लेकिन वो पूरा नहीं होगा, एडिक्वेट नहीं होगा, मतलब जितना हमें nutrition चाहिए उतना हमें उससे नहीं मिल पाएगा, तो वो इनएडिक्वेट हो गया। तो nutrition पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सी चीज़ जो है वो कम्प्लीटली इनएडिक्वेट है? Soft food, complete liquid meal, clear liquid food या फिर regular meals. Here option C is correct, clear liquid food. तो जिसमें सिर्फ लिक्विड ही लिक्विड होगा फूड में, वो इनएडिक्वेट रहेगा, उससे हमें कोई nutrition उतना नहीं मिलने वाला जितना हमारी बॉडी को नीड है। अब क्लियर लिक्विड फूड में कई सारी चीज़ें आ सकती हैं, जैसे कि वाटर है, ठीक है, इसमें टी आ सकती है, इसमें कॉफ़ी आ सकती है, इसमें जूस आ सकता है। अब आप कहोगे कि यार जूस से भी हमें ताकत मिलती है, हमें टी से भी थोड़े बहुत nutrition जो है मिल जाते हैं, हम जैसे सो के उठ रहे हैं तो उससे हमें थोड़ा ताज़ा फील होता है, राइट। लेकिन अब यहाँ पे भी एक अलग चीज़ है, क्लियर लिक्विड फूड का यहाँ पर मतलब है कि अगर वो चाय होगी तो उसमें ना ही मिल्क होगा ना ही उसमें क्रीम होगी, ठीक है, नॉर्मल एक चाय होगी लिक्विड से बनी हुई बस, राइट, तो वो क्लियर लिक्विड फूड में आ गई। अगर हम कॉफ़ी की बात करें तो उसमें भी कोई क्रीम कोई मिल्क कुछ नहीं होगा, राइट। अगर हम जूस की बात करें तो जूस भी जो है बिना पल्प का होगा, पल्प यानी कि जिसमें सबसे ज़्यादा पावर होती है, जिसमें सबसे ज़्यादा nutrition होता है, वही उस जूस में नहीं होगा, सिर्फ पानी पानी होगा। जैसे ग्रेप जूस हो गया, ठीक है, जैसे फिल्टर्ड एप्पल जूस हो गया, तो उससे हमें कोई भी nutrition वैल्यू नहीं मिलने वाली है, राइट। तो क्लियर लिक्विड फूड ये होते हैं और ये कम्प्लीटली इनएडिक्वेट होते हैं हमारी बॉडी के लिए, क्योंकि इससे हमें कोई भी nutrition नहीं मिलने वाला, राइट। आगे बढ़ते हैं, the study of food on function in the body is defined as. तो फूड और हमारी बॉडी पर उसका क्या फंक्शन रहेगा, इसकी स्टडी को क्या बोलते हैं? साइंस, फूड साइंस, डाइट या फिर nutrition. Here option D is correct, nutrition, right. तो जो स्टडी करी जाती है फूड की और वो फूड हमारी बॉडी में क्या फंक्शन करेगा जाकर, इस पूरी स्टडी को बोलते हैं हम nutrition, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। The most important factor in the physical development of children is. बच्चे के फिजिकल डेवलपमेंट के लिए क्या चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर रहेगी? स्लीप, एक्सरसाइज, nutrition या फिर cleanliness. Here option C is correct, nutrition, ठीक है। nutrition यानी कि जो भी चीज़ वो खा रहा है, ठीक है, वो हेल्दी हो और वो उसकी बॉडी को लगे, जो भी nutrition है उसकी बॉडी की नीड है वो सब उसको बॉडी को मिल जाए, तब जाके उसका फिजिकल डेवलपमेंट हो सकता है, राइट। सोते रहने से कुछ नहीं होने वाला, एक्सरसाइज से कुछ नहीं होने वाला, एक्सरसाइज वो तब कर पाएगा जब उसकी बॉडी में nutrition पहुंचेगा, राइट, प्रोटीन पहुंचेगा सही मात्रा में, सब चीज़ें पहुंचेंगी, विटामिन, मिनरल्स, कैल्शियम सब चीज़ें पहुंचेंगी, तब वो कुछ कर पाएगा, ठीक है। क्लीनलीनेस का वो क्या करेगा जब उसकी बॉडी में ताकत ही नहीं है, राइट। तो सबसे जो इंपॉर्टेंट फैक्टर हो गया वो nutrition ही हो गया।
ठीक है, तो फिजिकल डेवलपमेंट एक बच्चे में तभी होगा जब उसको सही nutrition मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, nutritional status is classified as, nutritional status को हम क्लासीफाई कर सकते हैं good and bad, insufficient and sufficient, malnourished and over nourished, या फिर optimum and minimum. Here option D is correct, optimum nutritional status और मिनिमम न्यूट्रिशनल स्टेटस। तो हम कह सकते हैं एक ऑप्टिमम nutrition होता है और एक मिनिमम nutrition होता है, इस तरीके से हम उसको क्लासीफाई कर सकते हैं। आगे what is increased by fermentation in food, क्या चीज़ इंक्रीज हो जाती है फर्मेंटेशन से फूड में? तो फूड फर्मेंटेशन का अगर हम आसान शब्दों में मतलब निकालें तो होता है उबालना या फिर उसको पकाना। कच्ची सब्जी होती है और एक होती है उसको हम पका लें या फिर उबाल लें। तो पकाने से उबालने से उसमें क्या चीज़ इंक्रीज हो जाती है? Digestibility, calcium, vitamin A या फिर total protein. Here option A is correct, digestibility. हम उसको ईजिली डाइजेस्ट कर पाएंगे अगर हमने उसको फर्मेंट कर लिया है, पका लिया है, उबाल लिया है तो, राइट। आगे बढ़ते हैं, MRP on a product means, MRP का मतलब होता है किसी भी प्रोडक्ट पर क्या, minimum retail price, maximum retail price, micro retail price या फिर none of these. Here option B is correct, maximum retail price. बहुत सारे बच्चों को ये बात पता भी होगी, नहीं पता तो कोई बात नहीं, कुछ नया आपको यहाँ पर सीखने को मिल रहा है। और यही वीडियोस अपलोड करने का मोटिव है कि आपको कुछ सीखने को मिले नया और आप अपने एग्जाम में बहुत अच्छे से वो सब चीज़ें कर पाओ, राइट। तो MRP की जो फुल फॉर्म होती है वो होती है मैक्सिमम रिटेल प्राइस, ओके। आगे which of the following method does not assess the nutritional level of a person, इनमें से कौन सा मेथड असेस नहीं करता किसी भी पर्सन में उसका nutritional level? Method after 24 hours, height according to age, biochemical method या फिर composition method. Here option D is correct, composition method. ये कोई ऐसा मेथड नहीं है जो असेस कर पाए nutritional level. Method after 24 hours हम ये कर सकते हैं, ठीक है। हाइट अकॉर्डिंग टू एज एक मेथड हो गया, बायोकेमिकल मेथड हो गया, लेकिन कंपोजिशन मेथड कोई भी मेथड नहीं होता है और ये असेस भी नहीं कर सकता न्यूट्रिशनल लेवल एक पर्सन का। अगला क्वेश्चन है insoluble and soluble food in complex and simple diet transfer is called. तो जो भी इनसॉल्युबल एंड सॉल्युबल फूड होते हैं कॉम्प्लेक्स डाइट से सिंपल डाइट में जब वो ट्रांसफर होता है तो उसको क्या बोलते हैं? एसिमिलेशन, बेसिक मेटाबॉलिज्म, डाइजेशन या फिर dietetics. Here option B is correct, basic metabolism. तो इसको बोला जाता है एक बेसिक मेटाबॉलिज्म, राइट। एक लास्ट क्वेश्चन इस video का, most of the absorption of nutrients take place in. तो सबसे ज़्यादा जो एब्जॉर्प्शन होता है nutrition का वो होता है कहाँ पर? माउथ में, स्टमक में, स्मॉल इंटेस्टाइन में या फिर लार्ज इंटेस्टाइन में। Here option C is correct, small intestine. तो जो सबसे ज़्यादा एब्जॉर्प्शन होता है, जो भी न्यूट्रिएंट्स हम इंटेक कर रहे हैं, जो भी हम चीज़ें खा रहे हैं, उसमें से जो भी न्यूट्रिएंट्स हमारी बॉडी को मिलेंगे वो सबसे ज़्यादा एब्जॉर्ब होते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन में, राइट। तो ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये थे कुछ और आगे MCQs food nutrition की यूनिट 1 के। इसी तरह से आगे के क्वेश्चन हम आने वाली वीडियोस में कवर करेंगे। आने वाली वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care and bye bye and all the very best for your exams.